नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
त्योहारों का मौसम है और त्योहार पर मिठाई ना बने ये तो हो ही नहीं सकता, और घर की बनी मिठाई की तो बात ही कुछ और होती है। तो आज मैं आपसे एक ऐसी बर्फ़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे बनाने के लिए ना ही आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही दूध और मावा की। फिर भी ये मिठाई इतनी टेस्टी बनेगी कि खाकर कोई यकीन ही नहीं करेगा कि ये इतनी सस्ती मिठाई है, जो मार्केट से यदि लाने जाएं तो काफ़ी महंगी मिलती है। तो फ्रेंड्स, यदि आज की ये सिंपल और स्वीट रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमें चाहिए होगी लौकी। तो तकरीबन एक केजी लौकी है ये, या आप एक बड़ी साइज़ की लौकी ले लें। यहाँ पर आप लौकी देखेंगे तो ये थोड़ी अलग है क्योंकि ये देसी लौकी है और ज़्यादातर जहाँ पर मैं रहती हूँ वहाँ यही लौकी मिलती है। तो मैं इस लौकी का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो जो नॉर्मल हर जगह लौकी मिलती है वो लौकी भी ले सकते हैं। और हमेशा फ्रेश लौकी का ही इस्तेमाल करें, चाहे आप बर्फ़ी बना रहे हों चाहे आप सब्जी बना रहे हो। लौकी को मैंने अच्छे से छीलकर तैयार कर लिया है और अब इसे हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे ताकि इसे काटना आसान रहे। ऊपर के हिस्से में ज़्यादा बीज नहीं होते हैं तो उसे मैंने ऐसे ही कट कर लिया है और नीचे के हिस्से में बीज थोड़े ज़्यादा होते हैं। हालांकि ये बीज कच्चे ही हैं लेकिन फिर भी हम इसे निकाल देंगे क्योंकि इसका टेस्ट बर्फ़ी में अच्छा नहीं आता है। सारी लौकी को हम रफली पीसेस में काट करके तैयार कर लेंगे और यहाँ पर इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमें लौकी को नहीं घिसना है बल्कि हम लौकी को ग्राइंड करेंगे। तो इसलिए एक ग्राइंडर जार में सारी लौकी को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस लौकी के साथ मैं चीनी भी पीसने वाली हूँ, लेकिन लौकी से ही ये सारा जार भर गया है। तो पहले मैं लौकी को पीस लेती हूँ ताकि ग्राइंडर जार में जगह हो जाए। तो बिना पानी डाले लौकी को हमें पीस लेना है। अब यदि आप लौकी को इस तरह दानेदार रखना चाहते हैं तो इसे दानेदार भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसके साथ चीनी पीसने वाली हूँ तो लौकी इस तरह से दानेदार भी नहीं रहेगी और अच्छे से पीस भी जाएगी। तो ये मैंने दो कप चीनी ली है, लेकिन चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इतनी चीनी से ये मिठाई एकदम परफेक्ट मीठी होगी। तो बढ़िया से दोनों चीज़ों को मैंने ग्राइंड कर लिया है तो एकदम स्मूथ पेस्ट बनकर इसका तैयार हो गया है। अब इस पेस्ट को देखकर तो लग ही नहीं रहा कि हमने इसमें लौकी ग्राइंड की है।
तो चलिए अब आगे की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे एक पैन और ये जो पेस्ट हमने बनाकर तैयार किया है वो इस पैन में ऐसे ही डाल देंगे। घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, बस डायरेक्ट इस पेस्ट को डाल दें और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखते हुए लगातार चलाएंगे इसे, क्योंकि इस स्टेज पर ये काफ़ी खदकती है। तो इसे लगातार चलाते हुए ही पकाएं ताकि ये चिपके भी नहीं। और जैसे जैसे अब इसे पकाएंगे तो जो चीनी हमने इसमें ग्राइंड की है वो अपना पानी छोड़ेगी और पानी छोड़ने की वजह से जो लौकी है वो धीरे धीरे ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, उसमें बढ़िया मिठास आ जाएगी और इसका कलर चेंज होता जाएगा। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर मैंने इसे पकाया है, अब इसका कलर चेंज हो गया है। अब जैसे जैसे हम इसे और पकाते जाएंगे इसका कलर और भी डार्क होता जाएगा। तो जो चीनी हमने इसमें डाली है उसके अलग से कोई चाशनी वगैरह नहीं बनानी है, क्योंकि लौकी में ऑलरेडी काफ़ी पानी होता है, तो उसी पानी के संग वो चीनी भी अच्छे से इसके साथ पक जाएगी और ऐसी कंसिस्टेंसी तैयार हो जाएगी कि जिससे बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाएगी। अब देखिए मैंने पेस्ट को लगभग 10 मिनट तक पका लिया है लगातार चलाते हुए। अब ये पेस्ट काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है और लौकी पकते पकते इसका कलर काफ़ी डार्क भी हो गया है। लेकिन जब तक लौकी की बर्फ़ी में थोड़ा सा ग्रीन कलर हमें दिखाई नहीं देता तब तक वो लौकी की बर्फ़ी जैसी नहीं लगती है। तो जैसे मार्केट से मिठाई लाते हैं उसमें फूड कलर डाला जाता है, तो चुटकी भर में इसमें फूड कलर डाल रही हूँ और बहुत ही थोड़ा सा ही फूड कलर डालें क्योंकि इसका कलर काफ़ी हो जाता है इतना सा ही फूड कलर डालने से। मैं आपको बढ़िया प्रेजेंटेबल रेसिपी देना चाहती हूँ, इसलिए मैंने फूड कलर का इस्तेमाल किया है। लेकिन यदि आप घर पर बना रहे हैं तो हो सके तो फूड कलर को अवॉइड कर दें। फूड कलर का बढ़िया सा कलर भी आ गया है और अभी पेस्ट को हम पाँच से छः मिनट के लिए और पका लेंगे। अब देखिए ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और इस तरह जब एक साइड में पैन के हम इस पेस्ट को कर रहे हैं तो ये जल्दी से पैन में नहीं फैल रहा है। तो इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे कोकोनट पाउडर, जिसे डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी कहते हैं। बहुत ही इजीली ग्रोसरी शॉप में मिल जाता है। तो ये दो कप मैंने कोकोनट पाउडर ले लिया है। तो इससे इस बर्फ़ी में आपको लौकी का टेस्ट भी आएगा, नारियल का टेस्ट भी आएगा। और नारियल डालने से ये फ़ायदा होगा कि ये जो लौकी की बर्फ़ी होगी वो परफेक्टली सेट हो जाएगी। यदि सिर्फ लौकी से ये बर्फ़ी बनाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहती है, ना ही वो अच्छे से सेट होती है। तो उसके लिए आपको इसमें या तो मावा डालना होगा या मिल्क पाउडर डालना होगा, लेकिन हम ये दोनों ही चीज़ें अवॉइड करेंगे और इसमें डालेंगे नारियल का पाउडर। तो इससे इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा और नारियल का पाउडर डालने से बर्फ़ी टेस्टी भी बनती है, साथ ही इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी एकदम परफेक्ट होगी और ये बर्फ़ी खाने के बाद ज़्यादा हैवी नहीं लगती है। वहीं यदि हमने इसमें घी, दूध या मावा का इस्तेमाल किया तो ये बर्फ़ी काफ़ी हैवी हो जाती है। मैंने फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा इलायची पाउडर भी डाल दिया है और पाँच से छः मिनट नारियल पाउडर डालने के बाद इसे और पका लिया है।
अब पकाते पकाते ये जो मिश्रण है वो काफ़ी टाइट हो गया है। ऐसे हाथ में लेकर ऐसे गोली बना रही हूँ मैं तो बहुत ही इजीली ये सेट हो रहा है। तो जब तक आपको ऐसे न लगे कि ये मिश्रण काफ़ी ड्राई हो गया है तब तक इसे पका लें। अब बर्फ़ी को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये टिन ले लिया है। नॉर्मली केक टिन होता है ये। आप कोई भी थाली वगैरह ले सकते हैं जिसमें आप बर्फ़ी को सेट करना चाहते हैं। जिस भी बर्तन में आप बर्फ़ी को सेट करना चाहें उसे घी से ग्रीस ज़रूर कर लें ताकि बर्फ़ी को डिमोल्ड करना आसान रहे। अब सारा बर्फ़ी का मिश्रण इस केक टिन में ट्रांसफ़र करके इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। अब यदि आपके पास टाइम कम है और आप जल्दी से बर्फ़ी को सेट करना चाहते हैं तो इसे फ्रिज के अंदर रखकर सेट करें और यदि टाइम है तो आप इसे रूम टेम्परेचर पर अपने आप ही धीरे धीरे ठंडा होने दें। जैसे जैसे ये ठंडी होगी बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी। तो मैं इसे रूम टेम्परेचर पर ही रख रही हूँ, यानी ये अपने आप ही धीरे धीरे ठंडी होगी तो बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाएगी। तो ये देखिए दो से तीन घंटे मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया था और इस बर्फ़ी को आप जितना टाइम देंगे उतनी अच्छी ये सेट होती जाएगी और टेस्टी होती जाएगी। अब एक चाकू की हेल्प से इसके किनारों को हम केक टिन से छुटा लेते हैं ताकि जब हम इसे डिमोल्ड करें तो ये इजीली इस टिन में से बाहर आ जाए। अब एक चॉपिंग बोर्ड पर मैंने इसे पलट लिया है, ऊपर से इस तरह से टैप करेंगे और ये देखिए बहुत ही आसानी से बर्फ़ी निकल आई है और काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। मैंने इसे थोड़ी देर ही रूम टेम्परेचर पर रखा है, लेकिन आप जितनी ज़्यादा देर रखेंगे ये और भी अच्छे से सेट होती जाएगी। अपने मनपसंद पीसेस में इसे कट कर लेंगे और देखिए बर्फ़ी कितनी ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रही है और इसे और भी ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए थोड़ा सा इसे गार्निश भी कर लेते हैं। तो ये हमारी बहुत ही सिंपल लेकिन ज़बरदस्त टेस्टी मिठाई बन करके तैयार है, जो घर पर बनाने पर बहुत ही सस्ती पड़ती है और ये जो बर्फ़ी होती है मात्र तीन चीज़ों से बनकर ही तैयार हो गई है। आप इस बर्फ़ी को व्रत में भी इजीली खा सकते हैं और 10 से 15 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर से एक बार ये बर्फ़ी बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगी और सब आपकी तारीफ़ें करते ही रह जाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है इस बर्फ़ी का, बढ़िया से ये सेट हो गई है। जैसे आप इसे खाएंगे आपके मुंह में ही घुल जाएगी। तो जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें प्लीज़ अपनी फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।